हेलो नमस्कार फ्रेंट्स आप देख रहें गोल्डन एर अईयूकेशन यूटूब चैनल देखे आज के इस लेसन में जैसे है कि आप सभी को पता है राजस्तान LTC का जो फ़स्ट पेपर है वो कम्प्लीट हो चुका है और उसका पूरा आंसर की उसकी प्रोवाइड करूआँगा पूरे पेपर की ठीक है तो जो दोस्त पहली बार अपने चैनल पर विजिट कर रहे हैं आप अगर सब्सक्राइब नहीं कि आपने तो जो नीचे राइट कलर का सब्सक्राइब बेटन है उसे दबाकर साइड में जो बेल आइकन है गंटी बिटन उसे दबा लिजिएगा जिसे की जो ही सारे पेपर की आंसर की मैं आपको जो भी यहां पे पब्लिस करता हूँ अपलोड करता हूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी जब भी आगे पेपर होते हैं उनकी सब की ठीक है तो अब शुरू करते हैं देखे इस वाली सीरीज जो मैं आपको प्रवाइड करो रहा हूँ इसमें यहां पे देखिए जो पष्ट है वो राजस्तान जी के वाल मनाते हैं प्रियूशन प्रव को फिर देखिए यहां पर बान गंगा का मिला कहा लगता है यह पूछ गया है तो यह लगता है जेपूर में ही लगता है बान गंगा का मिला जो है नेक्स्ट यहां पर देखिए एक पूछ गया था कि निमलिक्त में से राजस्तान राजे का क चेवन घास का यूज क्या जाता है ठीक है पस से मिल फोलिए जो मतलब कि जो उनके लिए 뽑ू चेट यह aanपर देखुए किसमे लिड्हों पर-सिद यहां पर शिलाचा जीर्णिध। पित्रवनों से आच्छादित होना चीए, तो ये है 33% ते हैं 30% होना चीए, अपको ठीग गया है, फिर देखिए नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया है, नाइन्थ क्वेशन है, निमन में से कौन सा कुम्मा दुआरा नहीं लिखा गया है, तो कुम्मा दुआरा नहीं लिखा गया था एक यहाँ पर देखिए निमन में से डूंगरपूर और बासवाड़ा में भील आंदोलन का नेतरत की इसी ने किया तो देखिए थोड़ा सा मुझे यहाँ पर कंफरम नहीं है मैं इसको आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूँगा या कमेंट वोक्स में लिख अपक्स तीक है बारवे नंबर का अपना कोशन है किसके प्रिस्ताव पर मतस्षि संग का नाम रखा गया था तो देखिए आपका राइटन वोगा के एम मुझे के नाम पर प्रिस्ताव पर यह रखा गया था ठीक है फिर यहाँ पे तेरवा कोशन है अपना जालोर के सासक अलाउद दिन खिल जी के मद्दे संगर्स की जानकर इनमने से किस गरंथ से प्राप्त होती है तो मेरे इसाब से यहाँ पर देखिए थोड़ा मुझे डाउट है स्याइद यहाँ पर पदमा होती है फिर दलपत विलास होगा और यहाँ पर इसको मैं आपको बाद मता दूँगा विशणवय संपरदाए के संसतापर कौन थे तो जम्बो जी हो जाएगा आपका राइट अंस ब्वाला ऑप्शन उसके बाद मैं देखे पुछागा है भारत की ग्यारवी पंचवर्षी योजना की अवदी क्या थी तो ये थी 2007 से लेकर 2012 तक या इसकी अवदी थी ठीक है एक यहाँ पे देखे निमलिक्स में से राजिस्तान के किस दिले में अनास बांध प्रियोजना का निर्मान किया जाएगा तो इसका आपका राइटन्स होगा 17 का वह जाएगा बीवाला उप्सन बांस वड़ा नेक्स्ट यहाँ पे देखे ओप्रेशन सवनड जिसकी गोषना दिसंबर 2017 की थी इसका समन्द किस सेत्र से है तो यह है रेलेवे से रिलेजेट ठीक है नेक्स्ट यहाँ पे एक गुनिस्व कसन है कि राजिस्तान के उमर फारूक मेवाती का समन्द किस सेत्र से था तो गुनिस्विक आपका राइटन सोगा बी वाला संगीत से सेत्र से ठीक है फिर देखे 20 नंबर का कॉसन है अपना कॉसन नंबर 20 है जैव इधन पर राष्टिय निति का संबन निमने में से किस रसाने से संबन दीता है यह 2017 किया गया था मैंने राजस्तान की योजनाए बताया थी इसके संबन किया जाता है तो यह कितनी राइटन सोगा नेपाल में के साथ और बाहरत के बीच में होता है काफी बार बहें बता चुका फिर देखें कि यहां पर राजस्तान में निमन में से कौन सा मुख्यमंत्री जल स्वालंबन अभ्यान का नवे निकरन चरण है तो आपका राइटन से यहां पर हो जाएगा सी वाल उप्शन तरती है एक यहां पर देखें 25 वाप्शन है करनाटक करनाटक के राज जेपाल कौन थे यह काफी बार हम डिसकस कर चुके जो बबाजुवाई वाला है यह है ठीक है और जो अभी मुख्यमंत्री हो है एच डी कुमार स्वामा स्वामे ठीक है यह भी देख लीजिएगा नेक्स्ट यहां पर देखिए पूछ गया है कि जो जनग प्रव है दूसरा नंबर तीसरे पे है जुझनू चौथे पे सीकर और पांच वे है अलवर यह इसका क्रम आप श्र्थ अधर का नेक्स्ट यहां पर देखिए सई क्रम चुन है इनमेंसे कौन सा सही है कौन सा गलत है तो देखिए आपको बता दें जो मेद़ा बांद है यह पाए जाता है तो मेरे साब से यहां पर यह हाड़ उटी भटार होना चीए और इसका भी आप जो है यहां पर तोड़ा सा कर लीजिएगा इसको मैं बाद मताऊंगा फिर देखिए आप नेक्स्ट है जो देखिए गगगर का दो आप मैदान जो राजस्तान के हनुमानगड वसरी नगर जिलो में पाय जाता है वह निमल में से किन दो नदियों के निशेपन से बनना है तो आपका राइट अन्सों का गगगर और सतलाज नदियों के द्वारा धीगा यह बीवाल ओ उत्पाद कोन सा है तो आपका 31 वी का अंसर होगा बीवाल ओप्सन सिरी गंगा नगर फिर अलवार फिर बर्थपूर नेक्स्ट यहां पर देखिए आपका 32 अंसर है 32 वी का जो आंसर होगा आपका केंद्रिय मतस्यक सक्षन संस्तान मुंबई के द्वारा किये गया दियन 2010 क अनुसार राजस्तान में मतस्युत पादन की वार्शिक शमता कितनी है तो आपका राइट अंसर होगा 32 वी का वो जगा डिवाला शत्तर अजार में ट्रिक्टन है ठीक है फिर उसके बाद मैं 33 वे नंबर का कोसन देखिए मध्य प्रदेश्त वे राजस्तान की संयुक्त ब पुल्यानकनावदी 2013-15 में राज्ये के वनात्षिदी जो छेत्र है उसकी संक्या कितनी है मतलब कि कितनी वरा किलोमेटर पर है तो यह थोड़ा सा सर्श्पेंस यहां पर मैं इसको भी आपको बाद मता दूँगा नेक्स्ट यहां पर देखिए जो अरावली वन रोपन पर वारम की किती यह पूछा गया है तो आपका राइट अंस हो जागा इसका यह की थी 1992 से 1993 के वीच में 1922 मतरान में में शुरू की गई थी नेक्स्ट यहां पर दीखिए राजस्तान सरकार द्वारा हस्त सिलिपकला के छेतर में राज किये पुर्सकार विजयता को कितनी राश सजार दी जाती है ठीक है उसके बाद में नेक्स्ट यहां पर देखिए पूछा गया है कि राजस्तान में किस योजना द्वारा ग्रामिन छेतरों में उपभोकतां को मल्टी ब्रांड गुनवकता वस्तों की उपलबता कराई जाती है तो यह किया जाता है जो अनपूरुन बंडारी हो जना है यह इसका राइट अनसरो का सी वाल उप्शन फिर देखें यहां पर नेक्स्ट कॉसन है ग्रेनाइट की कटाय यहों पॉलिसिंग की इकाया राजस्तान की सेतर में पाय जाती है तो 38 वी का यहां पर देखें डी वाल उप्शन हो जाएगा यह उद्वाल चितोडगर्ट जोदपूर सब में पाय जाती है ठीक है डीवाल उप्शन हो जागा यह सभी राजस्तान का प्रमुक्स मुनलब राजस्तान में उड़ जागा प्रमुक्स सरोत कौन सा यह तो तो आप यह सकती होगा आपका राइट अनसर इसका नेक्स्ट यहां पर देखे कि खुसकेडाय और फिर छेत्र तरो चशहत्तान के किसे जीले में इसनी थाल चेतर है तो आपका राइटम से ऑगा fitsप कच्चे माल के रूप में के जाता है तो तो यहां पर इसको भी आप स λांसर तो हमें इसका आपको वीडियो मता दूँगे नेक्सर डाप 15-16 में राष्टिय खाद सुरक्स्या मिशन विथ पोशन पैटन ने केंद्रियांस वही राजियांस का अनुपात क्या है तो देखिए जो केंद्रियांस राजियांस का अनुपात हो है 60 रेश्यो 40 रेश्यो 40 रेश्यो 50 रेश्यो 51 से तो मैथ वाला पार्ट में नेक्स्ट वीडियो में आपको डिसकस करूंगा ठीक है रास्तान हो गया अपने पूरा मैथ वाला और जो सब्सक्राइब करें चैनल को जल्दी आपको जो इसका नेक्स्ट पार्ट है वो जल्दी ही मिलने वाला है बस थोड़ा सा वेट कीजिए आप थेंक्यू सो मच पूर वचिंग अच धन्यवाद